बदलते मौसम का इफ़ेक्ट हमारी स्किन के ऊपर भी पड़ता है, जिससे हमारा चेहरा बहुत ही ज़्यादा डल, बेजान सा, मुरझाया हुआ सा दिखाई देने लग जाता है। चेहरे का ग्लो ना जाने कहाँ खो जाता है। अपने इस खोए हुए ग्लो को वापस लाने के लिए हम तरह तरह के beauty प्रोडक्ट का इस्तेमाल करना स्टार्ट कर देते हैं, जो केमिकल से भरे होते हैं। ये बिल्कुल गलत है। आज तो हमारी स्किन को वो खूबसूरत कर देंगे, लेकिन लंबे समय तक अगर हम उसका इस्तेमाल करेंगे तो उससे हमारी स्किन के ऊपर साइड इफ़ेक्ट दिखाई देने लग जाएंगे। अगर आप भी अपनी स्किन को खूबसूरत बनाना चाहते हो, अपने खोए हुए ग्लो को वापस लाना चाहते हो, तो इस खूबसूरत से फेस पैक को मेरे साथ तैयार कर लीजिए। ये आपके चेहरे के ऊपर इंस्टेंट ग्लो लाएगा, आपकी खोई हुई रंगत को वापस लाने में आपकी हेल्प करेगा, आपकी स्किन को फ्लॉलेस, spotless बनाएगा, क्रिस्टल ग्लास की तरह चमका देगा। नमस्ते जी, आप सभी का आपके अपने channel beauty with nature by SUNITA SAINI में बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हो आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खुश होंगे। तो चलिए अपना फेस पैक बना लेते हैं। फेस पैक बनाने के लिए सबसे पहले मैं ले रही हूँ एक चम्मच मिल्क पाउडर। मिल्क पाउडर हमारे चेहरे के ऊपर इंस्टेंट ग्लो लेकर आता है, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा माइल्ड एक्सफोलिएटर है, यानी कि ये हमारे चेहरे के ऊपर जो डेड स्किन है उसको निकाल देगा। इतनी सॉफ्टली निकालेगा कि आपको पता भी नहीं चलेगा और आपकी स्किन ग्लो करने लग जाएगी। अब हम इसमें ऐड करेंगे आधा चम्मच के करीब ग्लिसरीन। फ्रेंड्स, ग्लिसरीन भी हमारी स्किन को नेचुरल तरीके से मॉइस्चराइज करती है, हमारे चेहरे के ऊपर ये एंटी एजिंग का काम करती है। अगर हम इसका इस्तेमाल अपनी स्किन के ऊपर रेगुलर करते हैं तो wrinkles, फाइन लाइन्स, झाइयाँ, झुर्रियाँ बहुत देरी से आती हैं हमारी स्किन के ऊपर। ठीक है जी, अब हम इसमें ऐड करेंगे एक कैप्सूल Vitamin E Oil का। फ्रेंड्स, अगर आपके पास Vitamin E Oil नहीं है तो आप यहाँ पर बादाम का तेल ले लीजिए, नारियल का तेल ले लीजिए, जो भी आपकी स्किन को सूट करता है वो वाला ऑयल आप इसमें ऐड कर लीजिए। लेकिन अगर आप Vitamin E Oil लोगे तो ये हमें सनबर्न से बचाता है, हमारे चेहरे के दाग धब्बों को लाइट करता है, क्योंकि ये हमारे चेहरे के ऊपर एक गार्ड की तरह काम करता है। इसको लगाकर अगर हम धूप में जाते हैं तो ये एक सनस्क्रीन लोशन की तरह काम करता है। ठीक है जी, अब हम इसमें ऐड करेंगे आधा चम्मच के करीब कॉफ़ी पाउडर। कॉफ़ी हमारे चेहरे के ब्लड फ्लो को बढ़ाती है, अपने इसी गुण की वजह से ये हमारे चेहरे के ऊपर इंस्टेंट ग्लो लाती है, तुरंत चमक लाती है। अब मैं इसमें ऐड करूंगी एक चम्मच भरकर दही। पहले हम इसको मिक्स करेंगे। अगर हमें इसमें ज़रूरत लगी तो हम इसमें दही थोड़ा सा और ऐड करेंगे, अगर ज़रूरत नहीं लगी तो हम इसमें दही और ऐड नहीं करेंगे। देखिए, ये एक चम्मच दही से ही पेस्ट बनकर तैयार हो गई है। फेस पैक तो बिल्कुल रेडी है। फेस पैक लगाने से पहले हम अपने फेस को साफ़ करेंगे। इसके लिए मैं ये कॉफ़ी वाला जो मेरा बाउल था मैंने उसी का इस्तेमाल किया है। इसमें मैं डालूंगी चौथाई चम्मच के करीब ग्लिसरीन, और आधा चम्मच के करीब दही। पहले हम इससे अपने फेस के ऊपर मसाज करेंगे, उसके बाद हम अपना फेस पैक लगाएंगे। फ्रेंड, इससे मसाज करने के बाद आप चाहो तो अपने फेस को पानी से वॉश कर सकते हो, नहीं तो आप डायरेक्ट ही इसके ऊपर अपना फेस पैक लगा सकते हो। लेकिन अगर आपने अपने फेस को मॉर्निंग में वॉश किया था तो आपने इसको लगाने से पहले अपने फेस को दोबारा वॉश करना है, उसके बाद ही आपने इसका इस्तेमाल करना है। आप फ्रेंड्स यूज़ करके देखिए, आपको जब इसके रिज़ल्ट मिलेंगे बहुत ही ज़्यादा आप खुश हो जाओगे इसके रिज़ल्ट देखकर। फेस पैक लगाने से पहले मेक श्योर कि आपका फेस बिल्कुल साफ़ होना चाहिए, तभी आपको आपके फेस पैक के अच्छे बेनिफिट मिलेंगे, वरना आपकी स्किन को नुकसान हो जाएगा। क्योंकि मेकअप लगा होने की वजह से या धूल मिट्टी चेहरे के ऊपर होने की वजह से हमारी स्किन के जो पोर्स होते हैं वो बंद होते हैं, और अगर आपने इन बंद पोर्स के ऊपर अपना फेस पैक लगाया तो आपके चेहरे के ऊपर एक्ने मुहासे आ सकते हैं, ब्लैक हेड्स वाइट हेड्स हो सकते हैं। इसलिए फेस पैक लगाने से पहले फेस का साफ़ होना बहुत ज़रूरी है। फेस साफ़ हो गया है, लेकिन मैं अपने फेस को वॉश नहीं करूँगी, मैं इसी के ऊपर अपना फेस पैक लगाऊंगी। फ्रेंड्स, फेस पैक को लगाकर देखिए, जो लोग बोलते हैं ना हमने बहुत कुछ ट्राई कर लिया, हमारे फेस के ऊपर बिल्कुल भी ग्लो नहीं आता, ना ही चेहरे के दाग धब्बे लाइट हो रहे हैं, आप इसको लगा कर देखिए, ये आपकी स्किन को मॉइस्चराइज भी करेगा, आपके चेहरे के दाग धब्बों को भी लाइट करेगा और आपकी स्किन को फ्लॉलेस बनाएगा। फ्रेंड्स, कई लोग ना रंग गोरा होने के लिए बोलते हैं, मैं आपको यहाँ क्लियर बता दूँ, देखिए फ्रेंड्स, रंग गोरा नहीं हो सकता, केमिकल ही आपकी स्किन के कलर को चेंज कर सकते हैं। ये जो होम रेमेडीज़ हैं ये हमारी स्किन की क्वालिटी को अच्छा करते हैं, यानी कि हमारे चेहरे के ऊपर अगर दाग धब्बे हैं या स्किन की कोई और प्रॉब्लम्स है, जैसे पिगमेंटेशन, झाइयाँ, काले निशान, अनइवन स्किन टोन, ये सब उन चीज़ों को ठीक करते हैं, लेकिन हमारे रंग को गोरा नहीं करते, हमारे स्किन टोन को एक से दो शेड लाइट कर देते हैं। मैं तो ये कहूँगी फ्रेंड्स, हमें अपनी स्किन प्रॉब्लम्स के ऊपर वर्क करना चाहिए। हमारी स्किन बिल्कुल नीट एंड क्लीन होनी चाहिए, वही स्किन खूबसूरत लगती है। जिस स्किन के ऊपर कुछ भी दाग धब्बा ना हो वो स्किन ही खूबसूरत होती है, चाहे वो सांवली हो चाहे वो गोरी हो। ठीक है जी फ्रेंड्स, वीडियो देखते देखते अगर वीडियो पसंद आ रही है तो जल्दी वीडियो को लाइक कर दीजिए, आपका एक लाइक बहुत ही ज़्यादा कीमती है। ठीक है जी, और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। फ्रेंड्स, मैंने डेली रूटीन के लिए एक और नया चैनल बनाया है जिसका नाम है SUNITA SAINI व्लॉग्स, आप उसको भी जाकर सब्सक्राइब कीजिए, वहाँ आप सभी के साथ मैं अपनी डेली रूटीन शेयर करूँगी। ठीक है जी फ्रेंड्स, इस फेस पैक को सभी यूज़ कर सकते हैं, बस वो लोग ही इसका इस्तेमाल ना करें जिनको इस फेस पैक में डाले गए किसी इंग्रेडिएंट से एलर्जी है, उनकी स्किन को नुकसान हो सकता है, वरना ये हर किसी की स्किन को खूबसूरत बनाएगा।
देखिए फ्रेंड्स, फेस पैक लग चुका है। अब मैं आपको मिलती हूँ 10 मिनट के बाद। देखिए फ्रेंड्स, 10 मिनट हो गए। ये दही का फेस पैक है, इसलिए ये ज़्यादा ड्राई नहीं हुआ। अब मैं आपको साफ़ करके दिखाती हूँ, आप रिज़ल्ट देखिए, बहुत ही अमेजिंग रिज़ल्ट आता है। देखिए, वाह, इससे ज़्यादा नहीं उतरा क्योंकि ये हल्का हल्का ड्राई भी हो गया है। अब मैं अपने फेस को वॉश करके आती हूँ और आपको दिखाती हूँ इसका फाइनल रिज़ल्ट। इंस्टेंट ग्लो आ जाता है, आप भी ज़रूर ट्राई करके देखिए। अब टाइम अपनी स्किन को मॉइस्चराइज़ करने का। मैं अपनी स्किन को मॉइस्चराइज़ करने के लिए अपनी बनाई क्रीम ले रही हूँ। आप भी अपने फेस को वॉश करने के बाद स्किन को मॉइस्चराइज़ ज़रूर किया कीजिए। तो आप भी इस प्यारे से खूबसूरत से फेस पैक को बनाएं, अपने चेहरे के ऊपर लगाएं और चेहरे के ऊपर इंस्टेंट ग्लो पाएं। तो फिर मिलेंगे हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।